नमस्कार, जय श्री राधे। मैं हूं करिश्मा कौशिक और आप सभी दर्शकों का Astro Tak चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। Astro Tak को देख सकते हैं TAK App से, तो अपने मोबाइल में गूगल प्ले स्टोर पे जा करके TAK App डाउनलोड कर लें। आज हम चर्चा करेंगे पितृपक्ष की अष्टमी तिथि पर आपको माता लक्ष्मी का व्रत करने से मिल सकता है अपार धन। अब कैसे बरसेगी माता लक्ष्मी की कृपा आप सभी पे, इस विषय में चर्चा कर लेते हैं। तो देखा जाए पितृपक्ष की अष्टमी तिथि इस वर्ष दस सितंबर दो हज़ार बीस को पड़ रही है। इस दिन यदि आप माता लक्ष्मी का व्रत करते हैं तो आपके जीवन में हर तरह की धन धान्य से कमी जो भी आ रही होगी वो समाप्त होगी, साथ ही साथ आपकी आर्थिक स्थिति में भी सुधार आएगा। अब पितृपक्ष की अष्टमी तिथि का इतना अधिक महत्व क्यों माना जाता है? तो देखिए, राधा अष्टमी से लेकर के आने वाले सोलह दिनों तक राधा रानी की पूजा आराधना की जाती है और साथ ही साथ माता लक्ष्मी की पूजा आराधना की जाती है। इन सोलह दिनों में माता लक्ष्मी को घर में रख करके इनकी पूजा आराधना करके और सोलहवें दिन यानी पितृपक्ष की अष्टमी तिथि पे इनका विसर्जन किया जाता है। अब इस तिथि पे यदि आपने लक्ष्मी जी को स्थापित नहीं कर पाए या फिर किसी अन्य कारण की वजह से पूजा आराधना नहीं कर पाए लक्ष्मी माता की, तो केवल पितृपक्ष की अष्टमी तिथि पे यदि आप माता लक्ष्मी का व्रत रखते हैं और साथ ही साथ इनकी पूजा आराधना करते हैं, इनको गुलाबी, लाल या फिर पीले रंग के वस्त्र अर्पित करते हैं। इसके बाद आप इनको गुलाब का इत्र अर्पित करके, गुलाब के पुष्प अर्पित करके और साथ ही साथ सफ़ेद मिष्ठान जैसे बर्फ़ी है या नारियल की बर्फ़ी है या खीर है, ऐसे मिष्ठान का भोग लगा करके अगर आप इनकी पूजा आराधना करते हैं तो ऐसा करना आपके लिए बहुत ज़्यादा लाभकारी माना जाता है। ऐसा करने से आपके जीवन में जो भी धन से संबंधित परेशानी होगी वो समाप्त हो जाएगी। इसके साथ ही साथ इस दिन आप जो है सूत्र भी बांध सकते हैं। अब सूत्र कैसे बांधेंगे इस दिन? इस दिन आप जो है एक पीले रंग का धागा ले लें या फिर कच्चा सूत्र ले लें। इसको हल्दी और केसर में रंग करके पीला और केसरिया रंग कर लें। अब इसमें आप महालक्ष्मी के मंत्रों का जाप करते हुए ओम श्री श्रीये नमः मंत्र का जप करते हुए सोलह गांठें बांध लें। अब इसको आप माता लक्ष्मी जी को अर्पित कर दें और बाद में माता लक्ष्मी से भेंट के तौर पे लेकर के इसको आप अपनी तिजोरी में रख दीजिए। ऐसा करने से पूरे वर्ष भर आपके पास धन संपत्ति बनी रहेगी और आने वाले समय में आपको आर्थिक स्थिति में लाभ भी प्राप्त होगा। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो आप पितृपक्ष की अष्टमी तिथि पर कर सकते हैं और माता लक्ष्मी का व्रत भी कर सकते हैं।
इस दिन कोई भी चीज़ खरीदी हुई कही जाती है कि आठ गुना दुगनी हो जाती है। तो इसीलिए इस दिन यदि आप चांदी का सिक्का जिस पे माता लक्ष्मी बनी हो या फिर सोने का सिक्का या कोई भी अन्य चांदी या सोने की वस्तु लेकर के आते हैं तो ऐसा करना भी आपके लिए बहुत अधिक फलदायी साबित होता है। अब पितृपक्ष है, क्या वस्तुएं ऐसी लानी चाहिए या नहीं लानी चाहिए? तो देखिए, अष्टमी तिथि जो है माता लक्ष्मी को समर्पित होती है। साथ ही साथ इस दिन यदि आपने अपने पितरों का तर्पण किया है तो उनके आशीर्वाद प्राप्ति के लिए और माता लक्ष्मी को जीवन में अपने रखने के लिए आप इस दिन चांदी का सिक्का ज़रूर ले सकते हैं। तो इस चीज़ के लिए किसी भी तरह के डाउट में मत रहिएगा और इस दिन श्री सूक्त का पाठ करना आपके लिए बेहद ही लाभकारी रहता है। तो श्री सूक्त का भी आप पाठ कर सकते हैं, साथ ही साथ कनक धारा स्त्रोत का भी आप पाठ कर सकते हैं। ऐसा करने से भी आपके जीवन में सफलता आएगी और साथ ही साथ माता लक्ष्मी अपनी कृपा आप पर ज़रूर बरसाएंगी। तो ऐसी और भी खास बातें जानने के लिए देखते रहिए Astro Tak. मुझे दीजिए इजाज़त। नमस्कार, जय श्री राधे।